नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं अक्षय अग्रवाल। बिहार में सियासी भूचाल अब इस स्थिति में आ चुका है कि यह लगभग साफ है कि बिहार की सत्ता की नैया को एक और से पहले की तरह ही जेडीयू के नेतृत्व में nitish kumar संभालेंगे, तो दूसरी ओर अब इस नौका को यहां पर आरजेडी और महागठबंधन के बजाय BJP संभालती नजर आएगी। और ये जो नौका है बिहार की सत्ता की, ये महागठबंधन की नहीं बल्कि एनडीए की होने वाली है। यानी कि अब एक बार फिर से nitish kumar आरजेडी से नाता तोड़ करके BJP के साथ एनडीए में लगभग शामिल हो चुके हैं और अपने करियर में, अपने सियासी जीवन में nitish kumar यहां कुछ ही देर में आठवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेंगे और उनके साथ नजर आएंगे BJP के सुशील कुमार मोदी और साथ में एक और अन्य डिप्टी सीएम यहां पर शपथ लेते नजर आने वाले हैं। इस सब के बीच यहाँ पर जो पुराने बयान हैं इन तमाम नेताओं के, वो बड़े वायरल हो रहे हैं। फिर चाहे यहाँ पर अमित शाह का बयान हो, जिसमें वो एक बार एक मंच से बिहार में कहते नजर आए थे कि nitish kumar के लिए एनडीए और BJP के सभी रास्ते बंद हो चुके हैं। चाहे nitish kumar का बयान हो, जिसमें एक बार वो कहते नजर आए कि मर जाऊंगा लेकिन कभी BJP के साथ गठबंधन नहीं करूंगा। तो साथ ही साथ यहाँ पर दिग्गज नेता बिहार BJP के और पूर्व में डिप्टी सीएम रहे सुशील कुमार मोदी का एक बड़ा बयान अब निकल के आया है, जो यहाँ पर अमित शाह के बयान के एकदम उलट माना जा रहा है। जहां एक बार nitish kumar को लेकर के अमित शाह ने कहा था कि BJP और एनडीए के दरवाजे नीतीश के लिए बंद हो गए हैं, तो यहां पर अब nitish kumar को लेकर के सुशील कुमार मोदी का बयान आया है कि nitish kumar को लेकर के जो उन्होंने कहा उसमें साफ तौर पर उनका यह कहना रहा कि जो दरवाजे बंद हुए हैं वे वक्त आने पर खुल भी सकते हैं। यानी मतलब साफ है कि BJP पहले से ही इस बात की आशंका लगाए बैठी थी कि nitish kumar फिर हमारे साथ आ सकते हैं और बयानबाजी भी किस तरीके से यहां पर बदलनी है वो भी लगभग साफ था। ऐसे में आपको बता दें, बिहार का सियासी समीकरण जिसमें दो सौ तिरालीस विधानसभा सीटें बिहार में आती हैं और सत्ता तक पहुंचने के लिए यहां पर सत्ताधारी दलों के पास कम से कम एक सौ बाईस सीटें होनी चाहिए और मौजूदा वक्त में बिहार में BJP के पास अठहत्तर विधानसभा सीटें हैं तो जेडीयू के पास पैंतालीस सीटें हैं, यानी दोनों दलों की मिलाकर की एक सौ तेईस विधानसभा सीटें हो जाती हैं। वहीं एनडीए के एक और सहयोगी दल जीतन राम मांझी की पार्टी हम के पास मौजूदा वक्त में चार विधानसभा सीटें, यानी कुल मिलाकर के एनडीए में बिहार के अंदर nitish kumar की जेडीयू, BJP और हम पार्टी की मिलाकर के एक सौ सत्ताईस सीटें हैं और विपक्ष में यहां पर आरजेडी की उन्यासी है, कांग्रेस की उन्नीस सीटें हैं, तो साथ ही साथ यहां पर सीपीआई, सीपीएम और अन्य दल के मिलाकर के एक सौ सोलह विधानसभा सीटें बिहार में आती हैं। यहां पर फिलहाल कल इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें SPN9news।